Hello friend, welcome back to my channel again. और इस वीडियो में हम आपको सीखेंगे कि अगर आप रिएक्ट नेटिव के अंदर में Custom Drawer बनाना चाहते हैं तो कैसे आप बना बना सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, Custom Drawer अगर आप बनाना चाहते हैं तो कैसे आप Custom Drawer बना सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। मैं ये कंप्लीट जो है ये एप्लीकेशन मैंने रिएक्ट नेटिव के अंदर में डेवलप किया हूँ, जैसे स्लाइडर कैसे चल रहा है, स्क्रॉल व्यू कैसे हो रहा है, और जो है इसके अंदर में अगर आप क्लिक करेंगे तो वेबसाइट का जो डेटा होता है उसके अंदर में वेब व्यू कैसे करवाते हैं अपने एप्लीकेशन के अंदर में, जो कि लोगों को पता नहीं चलता, लगता है कि एप्लीकेशन में ही ओपन हो रहा है लेकिन ये एक्चुअल में डेटा आता है वेबसाइट से। ठीक है, तो ये सब चीज़ कैसे रिएक्ट नेटिव के अंदर में होता है, मैं इस सारा चीज़ तो नहीं, लेकिन आज इस वीडियो में जो है मैं Custom Drawer के बारे में मैं, मैं बात कर रहा हूँ और सीरीज बाय सीरीज में सब कुछ एक एक पॉइंट को इस वीडियो में इस चैनल के अंदर में मैं बना बना के डालता रहूंगा। अगर आप नए हैं और रिएक्ट नेटिव सीखना इंटरेस्टेड रखते हैं तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह का नॉलेजेबल वीडियो अक्सर हम अपने चैनल में डालते रहते हैं फ्रेंड। तो चलिए मैं ले चलता हूं आपको वीएस कोड में, और मैं सबसे पहले आप लोगों को बताता हूं कि Custom Drawer आप एक सिंपल तरीके से, बहुत ही आसान तरीके से कैसे आप बना सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूं वीएस कोड में और दिखाता हूं कि इस तरह का अगर आप बनाना चाहते हैं Custom Drawer React Native application के अंदर में तो कैसे आप बना सकते हैं। आज का टॉपिक मेरा यही हॉट टॉपिक है। ठीक है फ्रेंड, तो बहुत मजा आने वाला है। तो चलिए मैं ले चलता हूं आप लोगों को वीएस कोड के अंदर में और मैं बताता हूं कि कैसे करना है। ठीक है, तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ मेरा इस तरह का भी दिख रहा है। तो सबसे पहले जो मैंने ऑलरेडी डेवलप करके रखा हूँ वो चीज को मैं सबसे पहले हटा देता हूँ। ठीक है, वो चीज को जो है मैं सबसे पहले अपना जो है मैं इसके अंदर में वो चीज मैं हटा देता हूँ। ठीक है फ्रेंड, तो अभी हम जब हटा दिए, हटा देने के बाद में हमारा कुछ कैसा दिख रहा है। ठीक है, तो वो चीज़ भी हम देख लेते हैं। हटा देने के बाद में हमारा कुछ ऐसा दिख रहा है। क्यों ये एरर आया? क्योंकि ये हमारा जो है यहाँ पे ऑलरेडी कॉल मतलब है फंक्शन। ठीक है, तो ये फंक्शन को हम यहाँ से भी रिमूव कर देंगे तो हमारा ये चीज ये एरर भी गायब हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एरर मेरा चला जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का हमारा दिखेगा भी। ठीक है, तो सबसे पहले हमने हेडर का जो है सबसे पहले वो डिजाइन करना है, उसके बाद में तब जाके हमारा जो है हेडर drawer शानदार दिखेगा। ठीक है फ्रेंड, तो उसको उसके लिए डिजाइन करने के लिए सबसे पहले मैंने इसीलिए हटाया कि सबसे पहले यहाँ जो है दिखाने के लिए आप लोगों को कि यही एप्लीकेशन से चल रहा है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे जो है फंक्शन किसी तरह का जो भी फंक्शन बनाएंगे वो फंक्शन आपको यहाँ पे कॉल कर देना है। ठीक है, यहाँ पे अपना drawer जो है, यहाँ पे drawer navigation कंटेनर जो है drawer होता है, उसके अंदर में drawer कैसे क्रिएट किया जाता है अगर आपको वो भी नहीं पता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं, बताएंगे, क्योंकि आज हम बताने वाले हैं drawer कस्टमाइजेशन के बारे में। अगर जिसको drawer मतलब आता है इसको डिस्प्ले कोडिंग करना और वो चीज drawer डिस्प्ले करवाना तो आप बेटर समझ पाएंगे कस्टम कैसे करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले जो है यहाँ पे जो है मैंने एक फ़ंक्शन जो बनाया, ये फ़ंक्शन इस, ये ये वाला जो मैं यहाँ पे कॉल कर दिया, एक मैं फिर बैक करता हूँ। अब यहाँ पे बैक कर देने के बाद में फिर देखेंगे कि हमारे जो है ये आ जाता है वापस, ठीक है, ये आ जाता है। तो ये कैसे हुआ, तो सबसे पहले जो है यहाँ पे मैंने एक फ़ंक्शन बनाया, ठीक है, function custom side bar function, जो कि ये फ़ंक्शन को मैंने drawer के अंदर में कॉल कर दिया, ठीक है। ये यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये drawer के अंदर में कहाँ गया, ये drawer, ये फ़ंक्शन मैंने कॉल कर दिया। कहाँ पे कॉल कर दिया, drawer dot navigator initial root name जो है, इसके अंदर में मैंने drawer कंटेंट करके एक इनबिल्ड फ़ंक्शन है रिएक्ट नेटिव का, उसको और प्रॉप्स पास किया, वो यहाँ पे कॉल कर दिया। फिर जो सेलो कॉपी प्रॉप्स पास किया, उसके बाद में यहाँ पे इसको कॉल कर दिया उस फ़ंक्शन को। तो यहाँ पे कॉल कर देने के बाद में ये हुआ ये कि अगर हम यहाँ पे कुछ भी ये सब हमें ज़रूरत नहीं है, अगर आप इमेज पाथ लेना चाहते हैं तो ठीक है, लेकिन ये सब चीज़ों की हमारे यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले जो हमने इसको सेफ़ एरिया व्यू लिया और स्टाइल में जो है फ्लेक्स वन कर दिया, ठीक है। फ्लेक्स वन वन कर देने के बाद में अब यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करते हैं कि ये चीज़ों को अगर हम हटाते हैं हमारा, तो मतलब तो ये हमारा जो है इमेज गायब हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो है यहाँ पे हमारा इमेज गायब हो गया, ठीक है। इसको जो है हम इसको drawer के अंदर में सारा पेज कॉल हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम इमेज लेने के लिए सबसे पहले हम एक व्यू ले लेते हैं, जो कि व्यू लिया है हमने यहाँ पे। एक सेकेंड मैं करके ही दिखाता हूँ। जैसे आप यहाँ पे व्यू लेते हैं, अगर हम व्यू लेने के बाद में एक व्यू ले लिए, ठीक है। इसके अंदर में व्यू लेने के बाद में यहाँ पे करना कुछ नहीं है, जो इमेज था इमेज को जो हमारा इसमें से कॉल करना है, जैसे ये जो होता है आई इमेज, उसके बाद में वो पाथ देना, ठीक है। तो वो पाथ जो है हमारा, हमने वो पाथ, वो हमारा जो पाथ था वो उसके अंदर में मैं थोड़ा कंफ्यूजन हूँ कि वो पाथ कैसा था, इसीलिए मैंने उसको हटा दिया, बैक कर लेता हूँ उसको। वो इमेज का पाथ, इमेज का पाथ, अच्छा ये वाला, ये ये पाथ है यहाँ पे, ठीक है। तो एक इसको कॉपी कर लेता हूँ, उसके बाद में मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। ये वाला जो है व्यू रखने दे, रहने देते हैं इसको, ये वाला व्यू को हटा देते हैं। तो एक जो है जैसे व्यू हो गया अपना, हम व्यू फटाफट से ले लेते हैं। व्यू लेने के बाद में यहाँ पे जो है हम सिंपल एक वही इमेज को पेस्ट कर देते हैं। इमेज को पेस्ट कर दे, कर देने कर देने के बाद में यहाँ पे हम लेंगे स्टाइल, स्टाइल, ठीक है। स्टाइल ले लेने के बाद में यहाँ पे हम, सॉरी एक मेरा स्टाइल शीट बना हुआ है। स्टाइल लेने में S T Y L E S styles dot dot, इसके अंदर में ये जो header कॉल था ये इसको हम यहाँ पे स्टाइल को कॉल कर देंगे इस जगह पे, और ये ब्रैकेट यहाँ पे बंद हो जाएगा। तो अभी हमारा कुछ कैसा दिख रहा है, ठीक है। तो ये इमेज सेटिंग करना है सिर्फ header में हमारा। तो हम इमेज यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो इमेज है वो बिल्कुल आ गया। बिल्कुल ऐसे कैसे आ गया इतना लिखने के बाद में, क्योंकि मेरा स्टाइल शीट से जो है कहाँ गया? स्टाइल शीट से जो है ये हमारा कंट्रोल ऑलरेडी है, ठीक है। यहाँ पे हमने स्टाइल लिखा है, स्टाइल लिख देने के बाद में ये स्टाइल मेरा ऑलरेडी नीचे है। तो अपने मुताबिक से कैसा मतलब स्टाइल बनाना है, कितना विड्थ रखना है, कितना हाइट रखना है, कितना मार्जिन टॉप रखना है, अपने customize करना है अपने मुताबिक से, ठीक है, जैसे आपका drawer में फिट हो, ठीक है फ्रेंड। तो इस तरह से आप जो है customize करके अपना इमेज, हम ये इमेज जो है, इमेज हमने अपने वेबसाइट से लिया है, ठीक है, किसी वेबसाइट से मतलब हमने लिया है वो इमेज डिस्प्ले कराने के लिए, वो इमेज डिस्प्ले कर रहा है। उसके बाद में कैसा कलर वगैरह रखना है इमेज के अंदर में स्टाइल शीट ले लेना है, स्टाइल शीट अपने मुताबिक से जो है कैसा फिट रखना है कैसा नहीं रखना है उसके हिसाब से आप यहाँ पे बना लेंगे। अब यहाँ पे जो है ये चीज़ भी कॉल करना जरूरी है, ठीक है, ये drawer content scroll view, ठीक है, ये स्क्रॉल जो यहाँ पे drawer का स्क्रॉल होगा ना, यहाँ पे इस तरह ज़्यादा अगर अगर फुल हो गया तो यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो ये स्क्रॉल होगा, ठीक है। तो वो चीज़ भी यहाँ पे कॉल करना ये चीज़ जरूरी है, drawer कंटेंट स्क्रॉल, ठीक है, drawer आइटम लिस्ट, ठीक है। तो ये यहाँ तक हो गया कि header बनाने के लिए, ठीक है, हमने इसको header बनाया तो header में हमारा कुछ उस तरह से दिख रहा है। अब यहाँ पे पेज, पेज को अगर आप जो है उसमें से जो हमारा पेज ये सब दिखता है, ये ये सब पेज जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कुछ हमारा आगे जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद में आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह से हमारा यहाँ पे ओपन हो रहा है। ये टोटल जो है वेब व्यू हो रहा है दूसरे वेबसाइट से, ठीक है। तो फिर हम यहाँ पे अगर क्लिक करते हैं तो फिर कुछ रिप्लेसमेंट में जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे हम कुछ क्लिक करते हैं तो कुछ गैलरी में जाएगा, ठीक है। तो इस तरह का जो हम कंप्लीट हमने इसको रिएक्ट नेटिव में बनाया है इस चीज़ को, हम इसको आप पा, पार्ट टू पार्ट हम आपको वीडियो बना बना के आप हम चैनल में हम डालेंगे। आप बिल्कुल इसमें अगर आप सीखना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं तो आप बिल्कुल इस चैनल के माध्यम से आराम से आप सीख सकते हैं रिएक्ट नेटिव, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमने अब ये सारा पेज को कॉल कर दिया। कहाँ drawer के अंदर में जो भी हमको पेज डिस्प्ले कराना है, जैसे ये सब हमारा हो गया drawer, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है drawer. अब मुझे कुछ पेजेस नहीं चाहिए इसके अंदर में, ठीक है। जैसे कुछ पेजेस हमको, एक पेज हमको सिर्फ फिलहाल चाहिए, एक पेज, ठीक है, या तो दो पेज चाहिए। तो चलिए मैंने बाकी पेजों को हटा देता हूँ, बाकी पेज को हटा देता हूँ इसमें से, और, और जो है हमारा बाकी पेज डिस्प्ले होने लगेगा, ठीक है। बाकी चीज मैंने हटा दिया। अब यहाँ पे देखिए सिर्फ एक ही होम पेज रह गया, ठीक है, होम पेज रह गया। तो होम पेज रह गया तो इसके लिए फिर मैं बैक कर देता हूँ इस चीज को, फिर हमारा जितना भी पेज है वो उतना हमारा पेज आ जाएगा, ठीक है। इसके अंदर में देख सकते हैं कि हमारा फिर सारा पेजेस आ चुका है इसके अंदर में। तो बस इसी तरह से आप Custom Drawer को बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अब जितना पेज चाहेंगे उतना पेज, जैसे हमें हमारे पास अभी फिलहाल कितना पेज है, एक दो तीन चार पाँच छः, और अभी अगर आप ऐड करना चाहते हैं इसके अंदर में तो यहाँ से फिर कॉपी करेंगे यहाँ से, और जितना भी अगर हम ऐड करना चाहेंगे उतना हमारा ऐड होता जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं याद रहे कि ये जो हमारा पेजेस जो होंगे वो drawer डॉट navigator के ही अंदर में होना चाहिए, कंटेन नेविगेशन कंटेनर के ही अंदर में होना चाहिए, नहीं तो फिर आगे पीछे हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड, आगे पीछे चला जाएगा। ये एक इसलिए नहीं दिखा रहा, ये एरर हो गया, इसलिए नहीं दिखा रहा क्योंकि एक ही पेज को मैंने बार बार रिपीट कर दिया हूँ, इसलिए ये डिस्प्ले नहीं होने दे रहा है। ठीक है फ्रेंड, तो इस तरह से नहीं, आप जितना नया नया पेज अगर आप ऐड करना चाहते हैं इसके अंदर में आप नया नया पेज को पेजेस को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा फिर से आ गया। ठीक है, यहाँ पे कॉन्टैक्ट का, और बस इसी तरह से जैसे एक फिर मैं और कॉपी कर लेता हूँ, देखता हूँ क्यों नहीं दिखाई देता है। यहाँ पे अगर हम कर लेते हैं तो शायद एरर आ जाता है, एरर आ गया, देख सकते हैं आप कि मतलब एक ही चीज़ एक ही कंपोनेंट को डबल डबल हम कॉल नहीं, स्क्रीन को नहीं कॉल कर सकते। ठीक है, found duplicate screen named contact us. ठीक है, तो इस तरह से नहीं करने देगा। तो इस तरह से आप बिल्कुल जो है अपना जितना भी drawer में चाहें उतना नया नया पेजेस को ऐड करके आ, मतलब इसके अंदर में आप डिस्प्ले करा सकते हैं। ठीक है, देख सकते हैं कि हमारा आ गया इसमें। तो इसी तरह से आप drawer को customize करें फ्रेंड। मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और जरा भी अगर आपको अच्छा लगा हो react native application e commerce से रिलेटेड और जो है B to B B to C से रिलेटेड अगर एप्लीकेशन रिएक्ट नेटिव के अंदर में डेवलप करना चाहते हैं घर बैठे, तो वीडियो को जरूर लाइक कर दें और चैनल में हमारा सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह का वीडियो अक्सर अपना चैनल में हम वेबसाइट से रिलेटेड, एप्लीकेशन से रिलेटेड हम डालते रहते हैं फ्रेंड। तो बस फ्रेंड वीडियो को अब अच्छा लगे तो लाइक करें, फिर मैं <laughs> बोल रहा हूं आपको यार सब्सक्राइब करें और हमें अलविदा कहें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट नॉलेजेबल वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद एंड बाय बाय।